नमस्कार, मैं अमित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं मां NETULA NET JRF channel पर। साथियों, आज हम बात करेंगे PhD Admission के बारे में, जो कि एक government university से निकल कर आई है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा। मैं दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हूँ। साथ ही साथ मैं दो बार NET JRF exam crack कर चुका हूँ। मेरे प्यारे साथियों, अगर आप भी मेरी तरह फर्स्ट अटैम्प्ट में NET JRF exam crack करना चाहते हैं तो अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसको आप जरूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको यूजीसी नेट पेपर वन से संबंधित मेरे खुद के बनाए गए नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। साथ ही इसके अलावा बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट कोर्स मटेरियल आपके पेपर वन के लिए हो सकता है वो सारा कुछ मिलेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। इसके अलावा आपको PhD Admission से संबंधित जानकारी, असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट से संबंधित जानकारी और हायर एजुकेशन से संबंधित कोई भी अपडेट आती है तो इस चैनल पर आपको बराबर मिलती रहेगी। तो साथियों, आते हैं हम आज के टॉपिक पे। ये जो PhD Admission निकल के आई है, इसका जो लास्ट डेट अप्लाई करने का है लेट फी के साथ, वो है 15 जुलाई 2022, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि एंट्रेंस का जो डेट है वो 20 अगस्त 2022 को एंट्रेंस आपका होगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं और कितनी सीटें एलिजिबल है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो हम चेक करते हैं, ठीक है। कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं इसके लिए, तो जिसके पास एमए की मास्टर डिग्री है और 55% मार्क्स हैं तो वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वो इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। और सीटों की संख्या की अगर बात करें तो कंप्यूटर साइंस है, इसमें टू प्लस वन और पहले की जो बची हुई सीटें हैं उसमें वो क्लियर नहीं बताया गया कि कितना बचा हुआ है। न्यूट्रिशन एंड फूड में आप देख सकते हैं जर्नलिज्म है, मेडिवल एंड मॉडर्न हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, कॉमर्स है, एजुकेशन है, संस्कृत है, स्टैटिक्स है, Hindi and modern Indian language. तो ये सारे सीटें हैं जो कि पॉपुलर सब्जेक्ट हैं, इसमें सीटें अवेलेबल हैं। आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी भी है, तो ये सारे हैं। और ये सीटों की संख्या में जाके यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये बढ़ सकता है, जहाँ तक ये बढ़ेगा ही, घटेगा तो नहीं, लेकिन इन्होंने लिख रखा है कि सीटें बढ़ सकती है या घट सकती है। आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि एंट्रेंस का क्या प्रोसीजर है। तो इसमें देखिए कि 70% जो है वेटेज आपका एंट्रेंस का रहेगा, 20% वेटेज आपका इंटरव्यू का रहेगा और 10% नेट और NET JRF का रहेगा। इसमें फॉर्म फिलअप करने के लिए NET JRF कोई मैंडेटरी नहीं है, थोड़ा सा उनको सहूलियत मिल रही है एडमिशन में, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले स्टेप होगा आपका PhD entrance test होगा, इसमें नेट और NET JRF वाले को भी एंट्रेंस देना ही होगा। दूसरा इंटरव्यू है, फिर तीसरा आपका मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होगा, ठीक है। उसके आधार पर आपका एडमिशन इसमें होगा। NET JRF वाले का वेटेज इसमें 10 नंबर का है, 20 नंबर का इंटरव्यू है और एंट्रेंस टेस्ट का 70 नंबर वेटेज है। टोटल 100 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा। उसके बाद फिर कोर्स वर्क के बारे में दिया हुआ है। फी स्ट्रक्चर, जैसा कि ये government university है तो इसमें फ़ी आपको नाम मात्र के ही लगेगी, ज़्यादा फ़ी आपको इसमें नहीं लगेगा। अब हम साथियों बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने का चार्ज कितना है। आप अगर जनरल कैटेगरी से हैं तो पंद्रह सौ रुपये लगेंगे और अगर आप जनरल कैटेगरी से नहीं है, ओबीसी से हैं तो वन थाउजेंड रुपीज़ लगेगा। आपको इसमें अप्लाई करने का जो लिंक है उसका ऑफिशियल वेबसाइट का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। आप इसके नोटिफिकेशन को डिटेल से पढ़ के आप इसको अच्छे से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने से पहले एक बार आप नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ लीजिए। ये जो वैकेंसी निकल कर आई है ये उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय से आया है, जो कि इलाहाबाद में, प्रयागराज में है। साथियों, ये government university है तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसमें ज़रूर अप्लाई करें। इसी तरह PhD Admission से संबंधित अपडेट पाते रहने के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर रिक्रूटमेंट की जानकारी पाते रहने के लिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।